नमस्कार, जुड़ चुके हैं The Earth News के साथ और मैं आपके साथ रोमी केरनी। और मॉर्निंग अपडेट जो है इस समय राजौरी से सामने आ रहा है। आपको बता दें कि राजौरी में सुरक्षा बलों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। एक पाकिस्तानी आतंकी को ढेर कर दिया गया है और बताया जा रहा है कि कल रात यानी कल बीती रात जो है Infiltration की जो कोशिश थी यानी कि घुसपैठ की कोशिश जो है आतंकियों के द्वारा एक बार फिर जो है राजौरी की बिम्बर गली जो सेक्टर है राजौरी का वहां पर करने का प्रयास किया गया। और जिस तरीके से लगातार देखने को मिल रहा है कि सुरक्षा बल जो हैं वो अपनी चौकसी जो है वो बढ़ते हुए नजर आए और उन्होंने आतंकियों की घुसपैठ को नाकाम कर दिया है। साफ तौर पर देखने को मिल रहा है कि Pakistan जो है अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा है और Pakistan की तरफ से लगातार घुसपैठ की कोशिशें जो हैं वो जारी हैं, क्योंकि जिस तरीके से कल अगर हम बात करें डीजीपी Jammu Kashmir पुलिस द्वारा भी जब एक प्रेस वार्ता की गई तो उन्होंने साफ किया कि लगातार Pakistan की तरफ से घुसपैठ की साजिशें जारी हैं, क्योंकि सर्दियां जो हैं वो जैसे ही अब पीक पर आने से पहले जो है एक साजिश रहती है कि Jammu Kashmir के अंदर जो है भारी तादाद में जो आतंकियों की घुसपैठ है वो करवाई जा सके। और जिसके चलते जो है कल बीती रात भी राजौरी की बिम्बर गली सेक्टर में जो है ये घुसपैठ करने का प्रयास किया गया और यहां पर बताया जा रहा है कि एक आतंकी को ढेर कर दिया गया है, यानी कि एक पाकिस्तानी आतंकी को मार गिराया गया है। और इस पाकिस्तानी आतंकी की तलाश पर जो है इसके पास से हथियार और बाकी जो सामान है वो बरामद किया गया है। साथ ही साथ अगर बात करें तो अभी इस पूरे सेक्टर में जो है तलाशी अभियान जो है वो जारी है। एक बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान जारी किया गया है ताकि अगर कोई भी आतंकी जो कि कल इसमें बच निकला हो या वापसी, क्योंकि अगर यही कहा जा रहा है कि जो बाकी आतंकी थे वो वापस जो है Pakistan की तरफ चले गए हैं, परंतु अगर कोई पाकिस्तानी जो भारत के अंदर घुसपैठ करके पहुंचा है तो उसे भी ढेर कर दिया जाए या उसे भी जल्द ही जल्द जो है गिरफ्तार किया जाए। जिसके चलते जो है एक बड़े पैमाने पर जो तलाशी अभियान है वो इस सेक्टर में चलाया जा रहा है। और साथ ही साथ आपको बता दें कि इसकी पूरी पुष्टि जो है पीआरओ डिफेंस जम्मू जो है उनके द्वारा कर दी गई है। उनके द्वारा जो है ये इसकी पुष्टि की गई है कि एक पाकिस्तानी आतंकी को कल राजौरी में जो है बीती रात राजौरी के बिम्बर गली सेक्टर में मार गिराया गया है। Infiltration की कोशिश जो कि लगातार देखने को मिल रही है, यानी कि घुसपैठ की कोशिशें जो है वो लगातार देखने को मिल रही है और उसका कड़ा जवाब जो है सुरक्षा बल देते हुए नजर आ रहे हैं। साफ तौर पर अगर बात करें तो ये साफ है कि Pakistan जो है वो लगातार साजिशें रच रहा है। Pakistan की तरफ से लगातार ये कोशिशें जारी हैं कि Jammu Kashmir के हालात जो कि समय सामान्य बने हुए हैं उन्हें खराब करने का प्रयास और सर्दियां यानी कि पीक पर आने से पहले ही जो है एक बड़े पैमाने पर आतंकियों की घुसपैठ जो है वो करवाई जा सके। तो इस अपडेट में बस इतना ही। जुड़े रहें The Earth News के साथ।